कुर्सी में जड़वा दिया 1100 किलो का सोना। हीरे जवाहरात के सिंहासन पर बैठकर करते थे शौच। कौन थे वो रईस? चलिए जानते हैं। बड़ौदा के महाराजा अपने दरबार में जो पोशाक पहनकर आते थे, वह सोने की तार की बुनी हुई होती थी और उनकी रियासत में एक ही परिवार ऐसा था जिसे उनके तारों को बुनने की अनुमति थी। आज़ादी के समय भारत में पाँच सौ पैंसठ देशी रियासतें हुआ करती थी। सबके अपने शासक, राजा, नवाब और निज़ाम थे। इन राजा महाराजाओं के शौक निराले थे। शिकार से लेकर मोहरे, खेलकूद, महल और हरम अपने आप में अनूठा था। राजाओं को सबसे अधिक लगाव हीरे जवाहरात और मोतियों से हुआ करता था। बड़ौदा के महाराजा एक तरह से सोने और हीरे जवाहरात की पूजा किया करते थे। वह अपने दरबार में जो पोशाक पहनकर आते थे, वह सोने की तार की बुनी हुई होती थी और उनकी रियासत में एक ही परिवार ऐसा था जिसे उन तारों को बुनने की अनुमति देते थे। एक ही परिवार बनाता था कपड़े। इतिहासकार डोमिनिक लापियर और लैरी कॉलिंस अपनी किताब फ्रीडम एट मिडनाइट में लिखते हैं कि जो परिवार महाराजा बड़ौदा की पोशाक तैयार करता था, उस परिवार के हर आदमी के नाखून इतने लंबे बढ़ा दिए जाते थे कि उनमें कंघियों जैसे दांत काटे जा सके। फिर नाखूनों की इन्हीं कंघियों से वे सोने की तार का ताना बाना बिल्कुल सीधा रख कर गठा हुआ कपड़ा बुनते थे। सितारे दक्खन के मालिक बड़ौदा के महाराजा के पास हीरे जवाहरात का जो ऐतिहासिक संग्रह था, उसमें दुनिया का सातवां सबसे बड़ा हीरा सितारे दक्खन भी शामिल था। यह हीरा कभी फ्रांस के सम्राट नेपोलियन तृतीय ने अपनी प्रेयसी यूजिन को दिया था। उनके इस रत्न भंडार में सबसे बहुमूल्य वस्तु मोतियों के बने हुए कई पर्दे थे, जिन पर लाल और हरे जवाहरात से बहुत खूबसूरत बेल बनाए गए थे। गद्दी में जड़वा दिया 1120 किलो सोना। मैसूर के महाराजा और निराले थे। उनके सिंहासन में 28 मन सोना करीब 1120 किलो लगा था और उस पर चढ़ने के लिए ठोस सोने की नौ सीढ़ियां बनाई गई थी, जो भगवान विष्णु के उन नौ कदमों की प्रतीक थी जो उन्होंने सत्य की मंजिल तक पहुंचने के लिए उठाए थे। उड़ीसा के एक महाराजा का सिंहासन बहुत बड़ी पलंग की तरह हुआ करता था। इसे उन्होंने लंदन में पुरानी अनमोल चीजें बेचने वाले एक व्यापारी से खरीदा था और उसमें अपनी हैसियत के अनुसार बहुत से हीरे जवाहरात चढ़वा लिए थे। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि महारानी विक्टोरिया ने ठीक ऐसे ही पलंग पर अपनी सुहागरात मनाई थी। सिंहासन को ही बना दिया शौचालय। नवाब रामपुर का सिंहासन भी बेहद खास था। यह सिंहासन एक ऐसे हॉल में रखा था जो गिरजाघर के बराबर था। जिस चबूतरे पर वह रखा हुआ था, उसके दूधिया संगमरमर के खंभे नंगी औरतों की शक्ल के तराशे गए थे। उनके राज सिंहासन में एक अनोखापन ऐसा था।
इसकी प्रेरणा भी फ्रांस के सम्राट लुई चौदहवें से ली गई थी। सिंहासन के जरी की गद्दी के बीच में एक गोल कटवाया था, जिसके ठीक नीचे एक तसला रखा था। नवाब साहब दरबार के कामकाज में विघ्न डाले बगैर शौच कर सकते थे। राजा महाराजा कैसे काटते थे समय? डोमिनिक और लैरी लिखते हैं कि राजा महाराजा ज़्यादातर समय खाली ही रहा करते थे। अपना खाली समय काटने के लिए उनके दो शौक हुआ करते थे, औरतें और खेलकूद। हिंदू हो या मुसलमान, हर राजा के महल में एक हरम ज़रूर होता था, जिसमें नित नई नाचने वाली औरतें लाई जाती थीं और उसके इस हरम में किसी दूसरे का दखल नहीं होता था। आमतौर पर हर रियासत के जंगलों पर भी राजा का ही हक रहता था। उनमें रहने वाले पशु पक्षी और विशेष तौर पर शेर, जिनकी संख्या उन्नीस में भारत में बीस हज़ार थी, उनकी बंदूक का निशाना बनने के लिए ही होते थे। भरतपुर के महाराजा ने आठ वर्ष की उम्र में पहला शेर मारा था। गाइस, comments में ज़रूर बताइएगा इनमें से किस महाराजा के शौक आपको अनोखे और अनूठे लगे। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ऐसे ही और वीडियो के लिए like, subscribe and share. Thank you.